मान लीजिए आप बहुत टाइम से कार खरीदने का इंतज़ार कर रहे थे और फाइनली वो पल आ ही गया। आप एक्साइटेड हैं और कार डीलर के पास जाते हैं अपनी ड्रीम कार को बाय करने के लिए। परचेज की डिटेल्स डिस्कस करते हुए एक इंपॉर्टेंट सवाल आता है, car insurance. आप जानते हैं कि ये एक लीगल रिक्वायरमेंट है और आपके नए इन्वेस्टमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन अब आप परेशान हैं, सोच रहे हैं क्या मुझे डीलर से insurance लेना चाहिए या अलग ऑप्शंस एक्सप्लोर करने चाहिए। ये डिसीजन आपके कवरेज, प्रीमियम्स और ओवरऑल पीस ऑफ माइंड पर असर डाल सकता है। चिंता मत कीजिए, हम आपके क्वेश्चंस का आंसर इस वीडियो में देंगे। हाय फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम showroom से car insurance खरीदने के option या अलग से खरीदने के option को एक्सप्लोर करेंगे, उनके प्रोज और कॉन्स जानेंगे और आपके लिए क्या सही है उस पे भी बात करेंगे। एंड तक आप सही चॉइस करने के लिए इक्विप्ड होंगे जो आपके नीड्स, प्रेफरेंसेस और बजट के साथ अलाइन होता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन आगे बढ़ने से पहले लाइक बटन को दबाना मत भूलना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे सारे अमेजिंग कंटेंट पे आप अपडेटेड रह सकें। सबसे पहले बात करते हैं showroom से car insurance बाय करने की। Buying car insurance from the showroom. आप सब जानते ही होंगे कि इंडिया में थर्ड पार्टी लायबिलिटी insurance लेना मैंडेटरी है, पर third party liability car insurance क्या होता है? Third party liability car insurance एक टाइप का insurance है जो आपको थर्ड पार्टी की कार के किसी भी नुकसान की जिम्मेदारी से बचाता है। इसका मतलब है कि अगर आपके द्वारा किसी थर्ड पार्टी की कार को कोई भी नुकसान पहुंचता है तो ये insurance उस नुकसान की जिम्मेदारी उठाता है और आपको उससे बचाता है। थर्ड पार्टी लायबिलिटी insurance के अलावा भी car insurance लेना ज़रूरी है, क्योंकि car insurance आपको आपकी गाड़ी और आपके फाइनेंसेस को एक्सीडेंट्स और अदर अनएक्सपेक्टेड इवेंट से होने वाले पोटेंशियल रिस्क और कॉस्ट से बचाता है। पर क्वेश्चन ये है कि क्या car insurance showroom से लेना कंपलसरी है? इसका आंसर है नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके दिमाग में ये आता होगा कि डीलर insurance कैसे प्रोवाइड करता है। जब आप डीलर से कार खरीदते हैं तो आपके पास car insurance डीलर के थ्रू खरीदने का option होता है। डीलर का insurance कंपनी के साथ टाई अप होता है और वो आपको कार खरीदने के प्रोसेस के दौरान insurance ऑफर करता है। तो फिर डीलर से ही car insurance खरीदना बेटर नहीं है, क्योंकि हमें कोई ऑप्शंस एक्सप्लोर नहीं करने पड़ेंगे। आप यही सोच रहे होंगे। तो चलिए डीलर से car insurance बाय करने की कुछ प्रोज और कॉन्स देखते हैं ताकि आप डिसाइड कर पाएं कि आपके लिए क्या बेटर है। सबसे पहले कुछ प्रोज को देखते हैं। Pros of buying car insurance from the showroom. Car dealer से car insurance खरीदने का प्रोसेस बहुत टाइम बचा सकता है, वरना आपको दूसरे इंश्योरर से टच में रहना पड़ेगा, उनके प्रीमियम फिगर्स मांगना पड़ेंगे और फिर डिसाइड करना पड़ेगा। यहाँ कुछ और फायदे हैं। फर्स्ट है कन्वीनियंस। showroom से car insurance खरीदना एक कन्वीनियंट वन स्टॉप सोल्यूशन है। आप अपने insurance बाय को कार एक्विजिशन प्रोसेस के साथ बंडल कर सकते हैं, जिससे आपका टाइम और मेहनत बचती है।
सेकंड है इमीडिएट कवरेज। Showroom से car insurance खरीदने पे आपको तुरंत कवरेज दी जाती है जैसे ही आप अपनी नई कार के साथ showroom से निकलते हैं। आपको इंतजार करने या एडिशनल पेपर वर्क या वेरिफिकेशंस के थ्रू जाने की जरूरत नहीं है। और मान लीजिए कि आपने showroom से कार ले ली, लेकिन अभी तक insurance के बारे में रिसर्च ही कर रहे हैं। उस दौरान अगर आपकी कार को कुछ हो जाएगा तो ये कॉस्ट कौन कवर करेगा? पर क्योंकि आप showroom से ही insurance ले चुके हैं तो आपको इसका डर नहीं है। तीसरा है hassle free documentation. Showroom staff आपकी insurance डॉक्यूमेंटेशन में आपकी मदद करेंगे, जिससे जरूरी पेपर वर्क सही तरीके से कंप्लीट हो सकेगा। ये प्रोसेस को स्ट्रीमलाइन करती है और एरर्स या ओमिशंस का चांस कम करती है। फोर्थ है bundle discounts. Showroom car insurance अक्सर बंडल discounts के साथ आता है, जिससे आप अपने कार परचेज और insurance प्रीमियम्स दोनों पर पैसा बचा सकते हैं। ये discounts बजट कॉन्शियस बायर्स के लिए एक अट्रैक्टिव option हो सकते हैं। फिफ्थ है सिंप्लीफाइड क्लेम्स प्रोसेस। Showroom से car insurance लेने पर insurance क्लेम के टाइम पे डीलर आपको प्रोसेस में गाइड कर सकता है, जिससे एक स्मूदर एक्सपीरियंस हो। उनका कस्टमर सेटिस्फैक्शन मेंटेन करने में वेस्टेड इंटरेस्ट होता है और वो क्लेम सेटलमेंट के दौरान बेहतर असिस्टेंस प्रोवाइड कर सकते हैं। सिक्स्थ है potential add ons. Dealers car insurance देते समय आपको एड ऑन्स के बारे में भी इन्फॉर्म कर सकते हैं और एड ऑन्स जैसे कि road side assistance, zero depreciation या इंजन प्रोटेक्शन जैसे फीचर्स ऑफर कर सकते हैं। ये एडिशनल बेनिफिट्स आपके insurance कवरेज की ओवरऑल वैल्यू और प्रोटेक्शन को एनहांस कर सकते हैं। लेकिन याद रखिए, डीलर्स के द्वारा ऑफर किए गए एड ऑन्स हमेशा कार ओनर के यूजेज या रिक्वायरमेंट्स के साथ अलाइन नहीं होते। ये तो बात हुई प्रोज की। आप जानते हैं showroom से car insurance बाय करने के कॉन्स के बारे में। Cons of buying car insurance from the showroom. आपको पता होना चाहिए कि डीलर से car insurance बाय करने के अपने सेट ऑफ disadvantages होते हैं, जैसे कि फर्स्ट, limited options. डीलर्स का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव कार्स बेचना होता है, insurance नहीं। इसलिए डीलर बायर को insurance के मामले में ज्यादा ऑप्शंस ऑफर नहीं कर पाएगा। अगर डीलर के पास दो या तीन insurance कंपनीज के साथ टाई अप्स हैं तो डीलर सिर्फ उन्हीं कंपनीज की पॉलिसीज ऑफर कर पाएगा। ये उनके प्लान से ज्यादा ऑप्शंस प्रोवाइड नहीं करेगा, जिससे कस्टमर्स को वो पॉलिसीज अवेल करने में रिस्ट्रिक्ट कर देगा। इसके अलावा जब आप showroom से insurance खरीदते हैं तो आपके पास मल्टीपल insurance प्रोवाइडर्स और उनके ऑफरिंग्स को कंपेयर करने का मौका नहीं होता। इससे आप बेटर कवरेज ऑप्शंस या मोर अफोर्डेबल प्रीमियम्स मिस कर सकते हैं। सेकंड है high premiums. Car dealer insurance पर सबसे अच्छा प्राइस ऑफर नहीं कर सकता। कार डीलर्स insurance प्रोवाइडर्स के साथ कमीशन बेसिस पे काम करते हैं, तो कस्टमर को शायद higher premiums देना पड़ेंगे कंपेयर टू अगर उन्होंने insurance को किसी और मोड से खरीदा होता। थर्ड है lack of policy customization. Showroom car insurance policies आपके कवरेज को कस्टमाइज करने में कम फ्लेक्सिबिलिटी ऑफर कर सकती हैं। Showroom से car insurance लेने पे आपके पास स्पेसिफिक फीचर्स या एड ऑन्स ऐड करने का option नहीं होता है जो आप अपनी यूनिक रिक्वायरमेंट्स के लिए ज़रूरी समझते हैं। तो ये थे showroom से car insurance बाय करने के प्रोज और उसके कॉन्स। अब बात करते हैं Separately car insurance बाय करने की। Buying car insurance separately. Next option आपके पास car insurance बाय करने का है कि आप उसे Separately बाय कर सकते हैं। आप अपनी कार डीलर से ले लें और अलग से car insurance बाय कर लें। आप insurance Online भी बाय कर सकते हैं और एजेंट के थ्रू भी। अब चलिए car insurance separately बाय करने के प्रोज और कॉन्स को देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं प्रोज के बारे में। Pros of buying car insurance separately. Car insurance separately buy करने के बहुत से बेनिफिट्स हैं, चलिए देखते हैं। पहला, इंक्रीज कवरेज ऑप्शंस। अलग से car insurance खरीदने से आपको कवरेज ऑप्शंस की एक बड़ी रेंज एक्सप्लोर करने का मौका मिलता है। आप अपनी स्पेसिफिक नीड्स के साथ अलाइन होने वाले पॉलिसीज चुन सकते हैं जिसमें कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज और एडिशनल राइडर्स या एंडोर्समेंट्स इंक्लूडेड हों। सेकंड है कंपेटिटिव प्रीमियम्स। जब आप अलग प्रोवाइडर से car insurance के लिए शॉप करते हैं तो आप मल्टीपल कंपनीज के कोट्स और प्रीमियम्स को कंपेयर कर सकते हैं। ये कंपटीशन आपको ज़्यादा अफोर्डेबल ऑप्शंस ढूँढने में मदद कर सकता है और आपके insurance प्रीमियम्स पर पैसे बचा सकता है। थर्ड है पॉलिसी कस्टमाइजेशन। जब आप Separately car insurance लेने जाते हैं तो आपको insurance providers usually car insurance policy को कस्टमाइज करने में ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी ऑफर करते हैं। आप अपने कवरेज लिमिट्स, डिडक्टिबल्स और एड ऑन फीचर्स को आपकी इंडिविजुअल प्रेफरेंसेस और रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग टेलर कर सकते हैं। फोर्थ है research and comparison. Separately car insurance खरीदते समय आपके पास वेरियस insurance प्रोवाइडर्स, उनके ऑफरिंग्स और उनके कस्टमर सर्विस रेपुटेशन को रिसर्च और कंपेयर करने का मौका होता है। तो आप अपने नीड्स के अकॉर्डिंग एक car insurance प्लान चूज कर सकते हैं। नेक्स्ट चलिए देखते हैं car insurance separately बाय करने के कॉन्स के बारे में। Cons of buying car insurance separately. Car insurance separately buy करने के भी कुछ कॉन्स हैं, चलिए जानते हैं उन्हें। फर्स्ट है टाइम कंज्यूमिंग रिसर्च। जब हम car insurance separately लेना चाहते हैं तो वेरियस insurance प्रोवाइडर्स उनकी पॉलिसीज, कवरेज ऑप्शंस और प्रीमियम्स को रिसर्च और कंपेयर करने में काफ़ी टाइम और मेहनत लग सकती है। ये टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है, ख़ास तौर पर अगर आप insurance मार्केट से अनफेमिलियर हो तो। सेकंड है complex decision making. Various insurance providers और पॉलिसी ऑप्शंस में से सही car insurance चुनने की कॉम्प्लेक्सिटीज को नेविगेट करना चैलेंजिंग हो सकता है। इतनी सारी चॉइसेस में से एक सिलेक्ट करना डिफिकल्ट है और हमें कंफ्यूजन भी हो सकता है।
थर्ड है नो bundling discounts. अलग से car insurance खरीदते समय आप bundling discounts के लिए एलिजिबल नहीं हो सकते जो डीलर के थ्रू insurance खरीदने पे ऑफर किए जाते हैं। फोर्थ है नो असिस्टेंस विद क्लेम्स। अगर आप car insurance डीलर के थ्रू नहीं लेके इंडिपेंडेंट तरीके से लेते हैं तो क्लेम्स प्रोसेसिंग में वही लेवल का सपोर्ट नहीं मिलेगा जो डीलर के थ्रू पॉलिसी खरीदने पे आपको मिलता है। हाँ, लेकिन कुछ insurance एग्रीगेटर्स ये बेनिफिट भी दे सकते हैं। What you should do. दोनों मेथड्स के प्रोज और कॉन्स देखने के बाद आपको शायद आइडिया हो गया होगा कि आपके लिए क्या बेस्ट है। हमेशा एक अच्छा आइडिया है कि आप insurance प्लान्स और उनके फीचर्स को Online कंपेयर करें अपना फाइनल चॉइस बनाने से पहले। आपको एक प्लान मिल सकता है जो आपकी ज़रूरतों को पूरा करता हो और जो आपके डीलर के द्वारा ऑफर किए गए प्लान से कम प्राइस में अवेलेबल हो। कार showroom में कार खरीदने में दो से तीन दिन लग सकते हैं। इस टाइम को दूसरे इंश्योरर्स और बाइंग मोड्स एक्सप्लोर करने में लगाएं जिसमें Online ऑप्शंस भी इंक्लूडेड हों। discounts के बाद नंबर्स कंपेयर करें और देखें कि आपके लिए टाइम और पैसे दोनों बचाने में क्या बेस्ट है। अंत में कौन सा option बेस्ट है ये आप पर डिपेंड करता है और आपकी प्रायोरिटीज और प्रेफरेंसेस पे। अगर हम समराइज करें तो कह सकते हैं कि car insurance showroom से खरीदना सिंपल और हैसल फ्री है, लेकिन शायद आपकी ज़रूरत के लिए सही कवरेज नहीं दे पाए। हालांकि ये सिंप्लीफाइड क्लेम प्रोसेस और बंडल discounts ऑफर करता है, लेकिन आपको ज़्यादा प्रीमियम्स और limited options का सामना करना पड़ सकता है। अब अगर अलग से car insurance खरीदने की बात करें तो हालांकि ये इंक्रीज कवरेज, कंपेटिटिव प्रीमियम्स और पॉलिसी कस्टमाइजेशन प्रोवाइड करता है, लेकिन ये टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है और एडिशनल पेपर वर्क की ज़रूरत हो सकती है। फाइनली कौन सा option बेटर है आपकी नीड्स और प्रेफरेंसेस पे डिपेंड करेगा। क्या आपने कभी कार बाय की है और क्या आपने अपने कार डीलर के थ्रू insurance लिया था या Separately? हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो इसको लाइक करना ना भूलें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। ऐसे ही इंटरेस्टिंग अमेजिंग कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, bye bye.